अस्सलाम वालेकुम यूट्यूब फैमिली। उम्मीद करते हैं इंशाअल्लाह आप लोग सब खैरियत आफ़ियत के साथ होंगे। आज का जो ये व्लॉग है जी, ये इसमें ये है कि हम लोग ज़रा बाहर जा रहे हैं खाना खाने के लिए। डिनर का टाइम है। ये व्लॉग जो है ये है थर्सडे का, क्योंकि हम लोग फ्राइडे पे कहीं नहीं जाएंगे, घर में ही रहेंगे। फ्राइडे में फुल प्लान है, बिरयानी शिरयानी खाएंगे जी, और क्या कहते हैं ज़रा मूवी शूवी देखेंगे, क्योंकि थर्सडे वाले दिन मैंने आज बहुत घर की काम किया, इतनी सफाइयाँ की, पूरा घर साफ़ किया। उसके बाद जो है ना मैं बहुत थक गई थी, मेरे में खाना बनाने की बिल्कुल भी हिम्मत नहीं थी। तो हस्बैंड ने कहा चलो मैं नीचे आ रहा हूँ, तुम नीचे आ जाओ, तो हम लोग जो है ना ज़रा बाहर कुछ खाने के लिए चलते हैं। तो अभी जो है ना मैं अपना पर्स ढूंढ रही हूँ कि मैं कौन सा पर्स लूँ, लेकिन मुझे कुछ समझ नहीं आ रहा, मेरा कुछ भी करने का मूड नहीं हो रहा था। और ये जो है मैं अभी जा रही हूँ। तो देखिए जी, मैं आप लोगों को अभी पूरा अपना घर दिखाऊंगी, थोड़ा सा जो भी है, जो मैंने सफाई की है पूरी आप लोगों को दिखाऊंगी। घर क्लीन करना बड़ा मुश्किल होता है यार, कसम से, इस पर पूरा दिन निकल जाता है। और जब घर बड़ा हो जाए ना तो उस पर फिर बहुत मुश्किल आ जाती है, अब क्लीन रखना, उसको साफ़ सुथरा रखना। और जब सी साइड की साइड पे आ जाओ ना तो तो बहुत ही मसला होता है, हर दिन मिट्टी घर के अंदर आ चुकी होती है। देखें माशाल्लाह से कैसे घर चमका दिया मैंने। तो जी नीचे उतरने से पहले मैं सारे रूम चेक करी थी कि कहीं किसी की लाइट तो नहीं खुली, तो कुछ भी नहीं खुला था, सब बंद था। और अभी मैंने शूज़ पहन लिए और मैं नीचे जा रही हूँ और मैंने ज़रा लश्के शश्के मार रही हूँ शूज़ पहन के। जब से ये कोरोना आया ना तो मेरा कहीं जाने का दिल नहीं करता, सिवाय इस मास्क की वजह से। इस पे पहन के मुझे इतनी घबराहट होती ना, मुझे मेरे हस्बैंड कहते हैं चलो यहाँ चलते हैं वहाँ चलते हैं। आप यकीन मानें नेक्स्ट फ्राइडे मैं गई थी, नेक्स्ट फ्राइडे के बाद अब मैं थर्सडे जा रही हूँ। इतने दिनों बाद मैं नीचे उतरूँगी, बस मेरा दिल नहीं करता। अभी मैं दरवाज़ा लॉक करी, दरवाज़ा लॉक करने के बाद मैं दोबारा चेक करूँगी मैंने लॉक किया है कि नहीं। हमेशा मेरे साथ ऐसे होता है, मैं लॉक करती हूँ लिफ्ट तक पहुँच के मुझे याद आता है वो मैं दरवाज़ा चेक कर लूँ कि खुला तो नहीं रह गया, जबकि वो बंद रहता है। पता नहीं मैं इतनी भुलक्कड़ क्यों हूँ। वो एक वहम होता है ना कि यार आपने सही से लॉक किया है कि नहीं किया। मेरे साथ हमेशा ऐसे होता है और मुझे वापस पीछे भागना पड़ता है चेक करने के लिए, यार ये खुला है तो बंद तो नहीं है। तो फिर हस्बैंड नीचे खड़े हुए थे, इंतज़ार कर रहे थे, तो मैं नीचे उतरी थी। वो इंतज़ार करें कब से मेरा बेचारे मेरे हस्बैंड। लोगों ने भी अभी मेरा चैनल ज्वाइन किया, उन लोगों के लिए दिल की गहराइयों से welcome है, खुश आमदीद, मरहबा, स्वागत है आप सबका मेरे चैनल पे आने के लिए और मेरे चैनल को इतना प्यार देने के लिए, मुझे इतनी मोहब्बत दिखाने के लिए, अपनी बहन को इतना सपोर्ट करने के लिए। अच्छे अच्छे कमेंट आप सब भेज रहे हैं, मुझे बहुत खुशी हो रही है जिन लोगों को भी मेरी वीडियोस पसंद आ रही है। तो अभी मैं जा रही हूँ, हम लोग Rajasthani restaurant में जा रहे हैं खाना खाने के लिए ना। मेरे हस्बैंड खड़े हुए तो मैंने कहा ज़रा चलो चलते हैं कहीं खाते हैं कुछ। आज मेरा दिल कर रहा था वेज खाने के लिए। मेरे हस्बैंड को तो वेज बिल्कुल भी पसंद नहीं है, मुझे पसंद है, फिर भी मैं खा लेती हूँ, वो नहीं खाते।
अस्सलाम वालेकुम SidraAbdulqadir के चाहने वालों, मैं उसका शौहर बात कर रहा हूँ। हम लोग अभी जा रहे हैं Rajasthani खा, thali खाने।
अभी रास्ते में आज जुमेरात है, काफ़ी रश है। अजमान से अभी हम लोग निकले हैं, तकरीबन 24 मिनट में पहुंच जाएंगे। फिर हम वहाँ पहुंच के आपको वहाँ का टूर कराते हैं। रेस्टोरेंट का नाम भी याद नहीं है मुझे, वहाँ जाके मैं आपको सारी डिटेल देता हूँ।
तो ये जी मेरे हस्बैंड <laughs> जो वो मेरे हस्बैंड बोल रहे थे, जो कि बहुत ज़्यादा स्लो बोलते हैं। मेरी स्पीड के आगे इनकी स्पीड बहुत कम है। मेरी स्पीड 160 से ऊपर की है, इनकी 70-50 से <laughs> अब अब नहीं होती है। तो जी हम लोग जा रहे हैं अभी खाना खाने के लिए। जैसे कि मेरे हस्बैंड ने आप लोगों को बताया, आज जो है मैं बहुत ज़्यादा थक गई थी, तो मेरे हस्बैंड ने कहा चलो आज हम लोग बाहर खाना खाने चलते हैं। तो यही है बस, अभी हम लोग आपको लेके जाते हैं, फिर मैं आप लोगों को दिखाती हूँ कि हम लोग खाने में क्या खा रहे हैं और किधर जा रहे हैं। और ये गाड़ी वाला देखो ज़रा, इसको बड़ी जल्दी है जाने के, आज इसने पहुँचना है, या तो ये घर पहुँचेगा या तो कहीं और। <laughs> तो जी ये थे मेरी <laughs> मेरी व्लॉगिंग, सही है।
भाई वाह, रोड तो काफ़ी चौड़े कर दिए।
हाँ काफ़ी बड़े कर दिए, देखो ज़रा इस रोड को पूरा बनाया है ना, इस वजह से काफ़ी बड़े हो गए हैं ये रोड भी। इतने टाइम बंद भी तो रखा हुआ था इन लोगों ने। ये रास्ता शारजा की साइड पे जाता है पूरा। तो जी हम अभी रास्ते में और शारजा की तरफ पहुंच चुके हैं। हम लोग अभी रेस्टोरेंट में पहुंच जाएंगे। और मैं आप लोगों से ये पूछ रही थी, मेरे व्लॉग्स आपको अच्छे तो लगते होंगे ना? आपकी बहन बहुत मेहनत करती है, बस आप लोग मेहनत का फल भी दे रहे हो माशाल्लाह से, मुझे अच्छा लग रहा है। कुछ लोग मेरे चैनल पे आ रहे हैं, मुझे अच्छे अच्छे कमेंट कर रहे हैं, मुझे इस चीज़ की बड़ी खुशी हो रही है। तो हम लोग ये अभी पहुंच चुके हैं रेस्टोरेंट में। ये रास्ता है जी, बड़ा कोई खट्टा मीठा कच्चा पक्का रास्ता है। तो ये है जी वो रेस्टोरेंट जहाँ पर हम लोग डिनर करेंगे आज। मेरा दिल करा था आज कुछ अच्छा खाने को, Rajasthani टाइप thali वाली खाने को बड़ा दिल करा था, कोई अलग चीज़ खाएं। रोज़ तो चिकन मटन ये सब खाते ही रहते हैं ना, थोड़ा अलग होना चाहिए। हस्बैंड तो कहते हैं कि क्या तुम वेज खाती हो, बस यही है। Welcome. तो जी ये है वो रेस्टोरेंट जहाँ पर हम लोग आज खाना खाएंगे। और ये जो है ना Rajasthani restaurant है और इन्होंने Rajasthani थीम रखी हुई है। ज़ाहिर सी बात है Rajasthani तो Rajasthani रखेंगे। तो अभी ये हम लोगों को खाना सर्व करेंगे और हम लोग अभी खाना खाएंगे और आपको बताऊंगी मैं खाना कैसा है। ये देखें जी thali वाली रखी हुई है, गिलास विलास रखे हुए पूरे स्टील टाइप के। ये चीज़ मुझे बड़ी प्यारी लगती है ना। अब जी हमारी thali लगनी शुरू हो चुकी है और thali में सबसे पहले इन्होंने ना गिलास में लस्सी दी है, जिसको ये छाछ बोलते, चटनी वगैरह कचौरी ये सब देंगे। अब हम हमारी thali में रखते जाएंगे रखते जाएंगे। ढोकला रखा, कचौरी सब मतलब अब सब कुछ डालते जाएंगे, लेकिन इसका खाना मुझे बहुत मज़े का लगता है। नॉर्मल जो दुबई में thali है ना, वहाँ पर ओवर कर देते हैं। ओवर बहुत बड़ी बड़ी thali होती है, इतनी होती कि आपसे खाई नहीं जाती। ये मेरे हिसाब से बिल्कुल परफेक्ट है। लिमिटेड चीज़ें रखी हुई है जो खाई जाएं, जिनको थोड़ा थोड़ा आप चख सको। इतना ओवर नहीं है कि इतनी सारी चीज़ें हों कि आप बोलो कि भाई क्या खाएं क्या ना खाएं, फिर फूड वेस्ट होगा तो फिर वो चीज़ अच्छी नहीं लगती। तो मुझे इसकी thali सबसे अच्छी लगती है जो शारजा में रेस्टोरेंट है। ये है जी जो मैं अभी खा रही हूँ, इसको बोलते हैं दाल बाटी। ये Rajasthani की, राजस्थान वालों की सबसे फेमस डिश है दाल बाटी चूरमा। ये जो साइड में पड़ा उसके मीठा कुछ चूरा टाइप होता है, तो इसको दाल बाटी चूरमा बोला जाता है। खट्टे की सब्ज़ी, मिक्स सब्ज़ी, ये छोले, ये अब डालेंगे कोफ्ता, कोफ्ता वेज कोफ्ता <laughs> मटन कोफ्ता नहीं। ये है जी। अब ये सब खाने आप लोगों की स्क्रीन में शो हो रहे होंगे। अब सबका नाम लूँगी तो मुझे किसी रेस्टोरेंट में काम करना चाहिए वैसे तो। अच्छा जी, अब बारी आ गई स्वीट की, और इनकी स्वीट में बहुत मज़े की चीज़ थी। शाही टुकड़ा था और खीर थी। शाही टुकड़ा बिल्कुल ही डिफरेंट था, मतलब सबसे ज़्यादा मुख्तलिफ था, Rajasthani स्टाइल का था। खीर भी Rajasthani स्टाइल की थी, जो कि मैं बिल्कुल फिनिश कर चुकी हूँ। मीठा मेरी जान है और मेरी जिगर, मेरा सब कुछ है मीठा। और ये भाई ये जो आदमी खड़ा हुआ था ना, ये इन लोगों का प्यार है कि ये इतने प्यार से सब लोगों को खाना खिलाते हैं। ये लोग फोर्स करते हैं, अपनी मोहब्बत दिखाते हैं। राजस्थान में ऐसे ही खिलाया जाता है, मुझे मेरे हस्बैंड ने बताया।
और दूँ राइस
हाँ थोड़ा सा।
चावल
हम्म।
आप हाँ हाँ गलत बात नहीं सर, मैं बहुत कम दूंगा, यकीन मानो आप इतना दूंगा इतना आप खुद ले लेंगे सर।
नहीं नहीं बेटा मैं तो बिल्कुल भी नहीं है कसम से नहीं।
मैं आपको दे रहा हूँ, मैं अपने हिसाब से दूंगा ना।
मैं एक काम कर, चावल दाल, चावल दाल बोले थोड़ा चावल दाल इतने नहीं, थोड़ा और कम, बस बस सही है।
कम है। हाँ बिल्कुल जी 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 राइस क्या हाँ सर।
तो जी नॉर्मली thali ये थी, ये था आज का मेन्यू thali का। तो बहुत मज़े की thali थी। ये लोग बारी बारी चीज़ें रखते हैं ताकि इंसान आराम से खा सके, चीज़ें ठंडी ना हो जाए। एक साथ वो thali में परोस देंगे, मतलब डाल देंगे, उनके स्टाइल में परोसना बोलते हैं, तो वो फिर खाया नहीं जाता ठंडा होने के बाद। तो ये लोग डालते डालते रहते डालते रहते, ज़बरदस्ती खिलाते, अपने मोहब्बत दिखाते। मेरे हस्बैंड मना भी कर रहे हैं कि मुझे नहीं खाना, तो वो उनको डाल के दे रहे थे। तो जी अभी हमारा खाना ख़त्म हो गया और हम घर की तरफ जा रहे हैं, क्योंकि हम लोगों ने इतना माशाल्लाह से खा लिया था कि बस अभी कुछ करने की हिम्मत नहीं हो रही थी, कहीं जाने और कहीं और जाने की हिम्मत नहीं हो रही थी। और वैसे भी मैं थक गई थी, इतना सारा काम किया। और आप लोगों को मेरा व्लॉग कैसा लगा, उम्मीद करती हूँ आप लोगों को मेरा व्लॉग अच्छा लगा होगा। अपनी बहन को आप लोग पूरे दिल और जान से सपोर्ट कर रहे हैं, मुझे बहुत खुशी हो रही है। मेरे चैनल को प्लीज़ लाइक, सब्सक्राइब और अपनी फ्रेंड्स एंड फैमिली के साथ शेयर करना ना भूलिएगा। और मुझे दुआओं में बहुत ज़्यादा याद रखिएगा, अपना बहुत ख्याल रखिएगा। इंशाल्लाह ज़रूर मुलाकात होगी नए व्लॉग के साथ। उम्मीद करती हूँ आप लोगों को मेरा ये व्लॉग बहुत पसंद आया होगा। अपना बहुत ज़्यादा ख्याल रखिएगा। ओके बाय, अल्लाह हाफिज़, बाय बाय, टेक केयर।